हेलो एवरीवन, आज है सिक्स्थ अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Reliance Power के बारे में। देखिए, अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनी है और एक टाइम पे पेनी स्टॉक था, उसके बाद बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई, अभी थोड़ा बहुत करेक्शन यहाँ पर चल रहा है। और देखिए अभी ना पावर सेक्टर जो है वो थोड़ा सा प्रेशर झेलता हुआ नज़र आएगा आने वाले दो तीन महीनों तक, तो कम से कम आ, आने ही वाला है। बातचीत करेंगे कि ऐसे में Reliance Power कहाँ पर स्टैंड आउट करता है, क्योंकि पिछले एक महीने में देखें तो साढ़े ग्यारह परसेंट का डिक्लाइन है। अभी अटेम्प्ट कर रहा है, कोशिश कर रहा है इस लेवल को सस्टेन करने की। तो देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए Reliance Power अठारह रुपये का शेयर, साढ़े ग्यारह परसेंट की गिरावट। एक साल में देखोगे तब तो भैया साढ़े सात परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन पहले अगर आप देखो तो पहले डिक्लाइन आया था, यहाँ पर गिर के ये नौ रुपये पर गया था ये। उसके बाद जो इसने तेज़ी दिखाई है, पैसा डबल कर दिया, डबल से भी ज़्यादा, इक्कीस रुपये पर चला गया ये। और जब भी तेज़ी आई थी, करेक्शंस आए, तेज़ी आई, करेक्शंस आए, तेज़ी आई, करेक्शंस आए, तेज़ी आई, करेक्शंस आए। अभी कंसोलिडेट करने का फेज़ है इसका और थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर ये करेगा। और अगर आप पाँच साल का ग्राफ देखो तो एक चीज़ पता चलती है, ठीक है। और ये चीज़ मैंने पिछले वीडियो में अदानी पावर को लेकर भी एक्सप्लेन करी थी कि अगर आप पिछले साल का टाइम देखोगे सितंबर से लेकर पूरा का पूरा फरवरी तक, तो एक डिक्लाइन फेज था। इक्कीस सप्ट सॉरी सेकेंड सितंबर 2022 को ये इक्कीस रुपये का शेयर था। उसके बाद ये लगातार गिरता चला गया और फरवरी मार्च तक ये आधा हो गया था। उसके बाद तेज़ी आई थी यहाँ पर। तो वजह क्या है कि देखो, पहली चीज़ तो ये कि जो मार्च और जून का जो क्वार्टर होता है उसमें नंबर अच्छे आते हैं, ये एक्सपेक्टेड होता है, ठीक है। और उस इस दौरान ना न्यूज़ भी चलती रहती है कि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, यहाँ पर इतना डिग्री सेल्सियस चला गया, यहाँ इतना चला गया, तो इसको लेकर ना पावर सेक्टर जो होता है वो तेज़ी दिखाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है गर्मियों में जो बिजली की खपत होती है वो बढ़ जाती है। तो ये एक्सपेक्टेड होता है कि नंबर्स अच्छे आएंगे पावर कंपनियों के, और इस वजह से भागना शुरू कर देता है। अगर आप इससे पहले भी देखोगे तो भाग रहा था ये, ठीक है, दौड़ रहा था, लेकिन उसके बाद जब सितंबर से लेकर मतलब जो सितंबर और दिसंबर क्वार्टर के जो नंबर होते हैं वो उतने अच्छे नहीं आते, ये एक्सपेक्टेड होता है। और हालांकि इस दौरान में अदानी सॉरी Reliance Power में और भी ज़्यादा दिक्कतें चल रही थी, तो ये गिर रहा था। फंडामेंटली कंपनी स्ट्रांग नहीं है, पहली चीज़ मैं बता दूँ, फंडामेंटली कंपनी स्ट्रांग नहीं है। यहाँ पर ऑपरेटर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, खबरों की वजह से ऊपर नीचे ले जाने का काम करते हैं। यहाँ पर अगर हम वॉल्यूम देखें तो यहीं से पता चलता है कि बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। दो करोड़ साठ लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हुए हैं यहाँ पर आज। इतना ही नहीं, according to money control user, हर कोई कह रहा है बेचो और भाग जाओ। डेफिनेटली मेरा भी यही मानना है यहाँ पर।
कि अभी ये जिस रेंज पर है प्रॉफिट टेकिंग के मौके डेफिनेटली यहाँ पर बनेंगे, ठीक है। फ्रेश बाइंग के मौके नहीं बन रहे हैं। एटलीस्ट मुझे लगता है कि एटलीस्ट इस साल के एंड तक, दिसंबर और अगले साल के जनवरी तक तो मुझे लगता है कि मौके नहीं बनेंगे। लेकिन हाँ, जन उसके बाद जो फ, जो फरवरी और मार्च शुरू होगा वहाँ से मौके बनते नजर आएंगे। लेकिन अभी का जो टाइम है आने वाले तीन महीने चार महीने का, वो उतना ज़्यादा फेवरेबल मुझे नहीं लग रहा है। अगर आप नंबर देखोगे तो रेवेन्यू वाइज लगातार डिक्लाइन वाला फेज है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के भी नंबर देखने की कोशिश करें यहाँ पर तो भी उतना ज़्यादा एक्साइटिंग नंबर नहीं है ये। और अगर आप प्रॉफिट देखोगे तो भैया लॉस किया था लास्ट क्वार्टर में 300 करोड़ का, उससे पहले मार्च में प्रॉफिट था, फिर वापस उससे पहले के दो क्वार्टर लॉस में थे। तो देखा जाए तो दिक्कत है यहाँ पर, कंपनी लॉस मेकिंग है, प्रॉफिट नहीं कर रही है और ये प्रॉब्लम डेफिनेटली अभी ये फेस कर रही है। जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करी जाए तो वैल्यूएशन के हिसाब से नेगेटिव में है इसका पी, और कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की यहाँ पर बात नहीं कर रहा या फिर कह लो कि अपनी कमेंट्री नहीं दे रहा है। जहाँ तक शेयर होल्डिंग को लेकर बात करिए तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास है वो 24.49% की होल्डिंग है। हालांकि प्रमोटर ने थोड़ी सी क्वांटिटी बेची है, पहले 24.99% की थी, थोड़ी सी होल्डिंग बेची है। बहुत पहले, मतलब आज से डेढ़ दो साल पहले प्रमोटर की होल्डिंग नौ साढ़े नौ परसेंट की थी, तो प्रमोटर ने बड़ी क्वांटिटी पहले खरीदी थी, अब थोड़ी बहुत बिकवाली हुई है यहाँ पर। जहाँ तक बात करें म्यूचुअल फंड की तो 0.16% की होल्डिंग है उनके पास, डोमेस्टिक के पास 5.01% है, एफ I के पास 7.76% की होल्डिंग है। देखो अदर पार्टीज बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, और जो गेम है ऑपरेटर का गेम कह लो वो अदर पार्टीज में ज़्यादा चल रहा है। 37.72% की होल्डिंग है उनके पास, रिटेल इन्वेस्टर 24.85% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए fundamentally Tata power sorry Reliance power उतनी स्ट्रॉन्ग तो पहली चीज़ नहीं है अगर आप देखोगे तो, लेकिन अगर आप ग्राफ देखोगे तो आपको अच्छा लगेगा यहाँ पे, खास करके 2021 के बाद का ग्राफ आपको अच्छा लगेगा, 2021 का ग्राफ आपको अच्छा लगेगा, 22 का भी ठीक ठाक है और 23 का भी आपको अच्छा लगेगा यहाँ पर ग्राफ। लेकिन अगर आप देखो ना तो ये जो फेज़ है ना सेक्टर, आप समझो यहाँ पर कि जो सितंबर से लेकर दिसंबर का जो फेज़ होता है खास करके पावर सेक्टर के लिए, वो थोड़ा सा गड़बड़ी वाला रहता है, क्योंकि नंबर एक्सपेक्टेड है कि सितंबर दिसंबर के शायद उतने अच्छे नहीं आएंगे। हालांकि ये, ये मैं मान के चल रहा हूँ कि पावर सेक्टर फ्यूचर है, ठीक है, लॉन्ग टर्म में कई अच्छी पावर कंपनियां जो होगी वो पैसा बहुत ज़्यादा बना कर देगी, क्योंकि जो कंजम्पशन है वो बढ़ने ही वाला है, वो घटने वाला कभी भी नहीं है। और धीरे धीरे हम जो डिपेंडेंसी है फ्यूल की तरफ, उससे हम ईवी की तरफ भी हम जा रहे हैं, ठीक है, पावर की तरफ भी जा रहे हैं। अगर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करें तो उसको चलाने के लिए भैया बिजली लगती है, तो और ज़्यादा कंजम्पशन बढ़ेगा अगर फ्यूचर में हम पेट्रोल और डीजल से हटकर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ अगर हम आगे बढ़ते हैं तो, तो वहाँ पर भी इनके लिए बेनिफिट होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सभी कंपनियां भाग जाएगी, सभी कंपनियां पैसा छापेगी, जी नहीं, ठीक है।
जो बड़ी कंपनी है उनका फ़ायदा बड़ा होगा यहाँ पर, जैसे कि टाटा हो गया, अदानी हो गया, अगर मुकेश अंबानी भी एंट्री कर रहे हैं तो वो हो गया, कुछ सरकारी कंपनियाँ हो गई, वो बड़ा पैसा छापेगी यहाँ पर। लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर मैं Reliance Power को देखूँ, रतन पावर को देखूँ, ठीक है, जेपी पावर को देखूँ, तो मैं उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हूँ लॉन्ग टर्म के लिहाज से। हाँ, शॉर्ट टर्म में ये ज़रूर होगा कि अप्स एंड डाउन्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि अभी सितंबर से लेकर दिसंबर जनवरी के दौरान ये नीचे की तरफ जाएगा, लेकिन उसके बाद जब फरवरी से जो शुरू होगी तेज़ी, वो इसको ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे आने वाले चार पाँच महीने, और वापस वहीं पहुंचेगा जहां से ये गिरा था। तो ये ट्रेंड चलता रहेगा यहाँ पर, और यही वजह है कि अभी के लिए मैं इसको अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा। सिंपल सी बात है कि मुझे लगता है कि आने वाले दो क्वार्टर के जो नंबर होंगे वो शायद इतने अच्छे ना आए इनके, और जिसके चलते एक गिरावट कह लो या फिर डाउनग्रेड कह लो वो यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये तो मेरा ऑब्जर्वेशन है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Reliance Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.